नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं एक बार फिर से आप सभी लोग आपके अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Study91। और कंजंक्शन पढ़ने के बाद आज बारी है कंजंक्शन पर बेस्ड क्वेश्चंस की, और इसको हम लोग बोलेंगे एक्सरसाइज बेस्ड अपॉन या वर्कशीट बेस्ड अपॉन कंजंक्शन, जिसमें गिने चुने क्वेश्चंस लेकर आए हैं, ऐसे क्वेश्चंस जो एग्जाम में आ चुके हैं। क्योंकि फर्जी ऐसा नहीं कि कोई भी क्वेश्चन अपने मन से बना लिया, ये वही क्वेश्चंस हम कराते हैं जो एग्जाम में आ चुके हैं, वहीं से एक्सरसाइज उठाई जाती है। तो चलते हैं भाई, एक्सरसाइज का पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है और सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो उम्मीद है सबको सही से दिखाई दे रहा होगा, आवाज़ भी क्लियर आ रही होगी। कंजंक्शन का पहला क्वेश्चन यहाँ पर क्या है लिखा हुआ, when I come. जो भी सेंटेंस लिखा हुआ आपको बेसिकली करना क्या है, इसमें करेक्शन करना है। अगर कोई भी इसमें एरर है वो एरर किस चीज़ की होगी, कंजंक्शन की होगी। अगर आपको लगता है कि there is no error तो simply say no error is there sir, absolutely fine, the given sentence is absolutely fine, you can say. तो यहां पर पहले लिखा हुआ है कि when I come, जब मैं आता हूं, then I will meet you, मैं तुमसे मिलता हूं। तो आपको पता होना चाहिए कि जब आपने यहां पर व्हेन का यूज कर दिया है, है ना, तो आपको तब लगाने की जरूरत नहीं है। जैसे आप हिंदी में बात करें कि जब मैं यहां पर आता हूं तब तुमसे मिलता हूं, ये ऑकवर्ड नहीं लग रहा। जब हम इसको सिंपली ऐसे कह सकते हैं कि जब मैं यहां पर आता हूं तुमसे, थोड़ा सा ठहराव देने के बाद, जो हम लोग कॉमा कहते हैं उसको, जब मैं यहां पर आता हूं तुमसे मिलता हूं, थोड़ा सा रुकने के बाद, तो वो जो हमने स्टॉप लिया, थोड़ा सा ब्रेक लिया है, वो क्या कहलाता है, कॉमा कहलाता है। तो यहां पर then लगाने की जरूरत है ही नहीं। तो सिंपली क्या करेंगे, when I come comma, एक बार दो बार नहीं, when I come comma I will meet you, जब मैं यहां पर आऊंगा तुमसे मिलूंगा, राइट। तो है तो फ्यूचर की बात, लेकिन जब भी व्हेन आ गया, इफ आ गया, अनलेस आ गया, अनटिल आ गया, इसको हमेशा किस में रखते हैं, प्रेजेंट डेफिनेट में, और rest of the sentence will be made in future, जिसमें विल या शैल का यूज करेंगे। ये then हटा दिया जाएगा, सेंटेंस हमारा सही हो जाएगा, राइट। कोई दिक्कत समस्या परेशानी नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट क्या है भाई, पढ़ें। Since I was ill so I could not come. Again फिर से पढ़ो, सिंस यहां पर क्या है, क्योंकि का सेंस दे रहा है, because, क्योंकि मैं बीमार था मैं नहीं आ सका, क्योंकि मैं बीमार था इसलिए मैं नहीं आ सकता, इसलिए लगाने की यहां पर जरूरत नहीं है, राइट। तो यहां पर सिंपली क्या कर देंगे, सो हटा देंगे, comma is sufficient to say that since I was ill I could not come. Clear.
Next is no sooner did he see me than he ran away. तो अगर आपको याद हो, मैंने जब कंजंक्शन पढ़ा रहा था तो मैंने आपको बताया था कि दो कॉम्बिनेशन आप लोग हमेशा याद रखो, एक होता है हार्डली स्कैर्सली का और दूसरा कौन सा होता है नो सूनर का। नो सूनर के साथ क्योंकि ये कंपैरेटिव डिग्री है, ER लगा हुआ है, इसका मतलब this is followed by the than, THAN वाला then, THAN not THEN, then नहीं then लगाना होता है। और हार्डली स्कैर्सली जब भी बात होती है तो कंजंक्शन के तौर पर क्या आता है, वेन आता है, WHEN। तो यहाँ पर शुरुआत हमने की नो सूनर से। एक बात इसमें और देखनी पड़ती है कि whether the rule of inversion is applied और नॉट. अब आप जो न्यू व्यूअर्स हैं आज के वीडियो में वो कहेंगे कि सर ये बताइए रूल ऑफ इन्वर्जन होता क्या है। अरे मैंने बताया था एडवर्ब के चैप्टर में रूल ऑफ इन्वर्जन ये कहता है कि अगर शुरुआत सेंटेंस की कर दो किससे, किसी एडवर्ब से, और खासतौर से नेगेटिव एडवर्ब के साथ, यानी स्कैर्सली, हार्डली, नेवर या नो हो गया, जब इनसे शुरुआत कर दो तो उसके तुरंत बाद हेल्पिंग वर्ब आ जाती है, यानी सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब आ जाती है। तो ये तो सही लिखा हुआ है, इसलिए यहाँ पर डिड पहले लगा हुआ है। No sooner did he see me, और यहां पर then की जगह क्या लग जाएगा, then, then he ran away. Clear है? नेक्स्ट, इस सेंटेंस का मतलब क्या हुआ कि उसने मुझे देखा ही था, यानी देखिए देर नहीं हुई कि वह भाग गया। Next is hardly I saw him when I stopped my car. तो अब आपको लग रहा होगा कि सेंटेंस बिल्कुल सही है क्योंकि हार्डली की शुरुआत हुई है, यहाँ पर when as a conjunction आया है, इसका मतलब ये सही लग रहा है। लेकिन यहाँ पर ध्यान देने वाला बात ये है कि आपने कंजंक्शन तो सही लगाई हार्डली स्कैर्सली के साथ जो लगती है, लेकिन आपने एक चीज़ मिस कर दी। वो क्या चीज़ है? वो ये मिस कर दिया कि मैंने आपको बताया कि जब भी हार्डली, स्कैर्सली, नो सूनर या कोई नेगेटिव एडवर्ब से सेंटेंस की शुरुआत करते हैं तो उसके तुरंत बाद हेल्पिंग वर्ब की लगाने की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पर अब आपकी मर्जी है, चाहे तो यहाँ पर डिड लगा दो, लेकिन जब डिड लगाया हार्डली did I तो सी हो जाएगा। अब आपकी मर्जी, चाहे तो यहाँ पर हैड लगा दो, हार्डली हैड I, जब आपने हैड लगाया तो यहाँ पर सीन हो जाएगा, हार्डली हैड I seen या हार्डली did I सी। ये गलत है, इन दोनों में से कोई एक होगा, right. Next is run fast lest you will miss the train. Run fast lest you will miss the train. मैंने, अगर आपको याद आ रहा हो तो मैंने आपको बताया था कि जब भी हम दो वर्ड होते हैं, पहला क्या होता है लेस्ट, दूसरा क्या होता है अदरवाइज।
जब हम अदरवाइज की बात करते हैं तो सेंटेंस को कनेक्ट करने के लिए हम लोग विल का यूज करते हैं, और जब भी हम लेस्ट की बात करते हैं तो सेंटेंस को कनेक्ट करने के लिए शुड का यूज करते हैं, राइट। बात दोनों की एक ही होता है। लेस्ट की बात करें या अदरवाइज का मतलब क्या होता है, कहीं ऐसा ना हो या अन्यथा या और क्या कह सकते हैं, नहीं तो, नहीं तो, अन्यथा, कहीं ऐसा ना हो, बात बराबर ही है, लेकिन स्ट्रक्चर अलग अलग है। कहता है लेस्ट अगर लगाओ, लेस्ट का यूज करो तो शुड लगाओ, अदरवाइज लगाओ तो विल का यूज करो। तो run fast lest you should miss the train. Clear? Next, चलिए भाई आप भी मेरे साथ साथ बताते रहिए, सॉल्व करते रहिए। Till the train gets the signal it will not proceed. सही लग रहा है ना, लेकिन सही नहीं है। दिमाग लगाएं फिर मैं आपको आंसर बताता हूं। खुद भी कोशिश करें सॉल्व करने की। देखो होता क्या है बच्चों कि ये जो टिल होता है ना, ये मोस्ट ऑफ the cases में एज ए प्रेपोजिशन का यूज करते हैं, प्रेपोजिशन की तरह यूज होता है in most of the cases. जबकि जो अनटिल होता है ना, वो in most of the cases conjunction की तरह यूज होता है। तो यहां पर जैसा कि देख सकते हो टिल the train gets, यहां पे वर्ब है। वर्ब का मतलब यह हुआ कि यहां पर रिक्वायरमेंट किसकी है, यहां पर कंजंक्शन की रिक्वायरमेंट है। और दो तीन किताबें और ये कहती हैं कि टिल कभी भी शुरुआत में नहीं आता। होता क्या है कि टिल का यूज प्रीपोजिशन या कंजंक्शन कर सकते हो आप, ऐसा कोई मना ही नहीं है, प्रीपोजिशन कंजंक्शन भी हो सकता है, लेकिन ध्यान इतना रहे कि टिल का यूज शुरुआत में नहीं किया जाता, टिल बाद में एंड में आ सकता है, राइट। तो इस कंडीशन में यहां पर क्या लगाना होगा, अनटिल। और अनटिल में सिंगल टी होता है, डबल टी नहीं होता। Until the train gets that signal it will not proceed. जब तक कि ट्रेन को सिग्नल नहीं मिल जाता है ये आगे नहीं बढ़ेगी, प्रोसीड नहीं करेगी, right. Next one is seventh one, he doubts that she will help him. He doubts, वो डाउट करता है कि उसको मदद करेगी वह। तो जब भी डाउट है तो दैट नहीं लगाएंगे, दैट चीजें कंफर्म चीजों के लिए आती है। डाउट जब करता है तो यहां पर दैट हटाएंगे, इफ या वेदर टर्म का यूज करेंगे। अब आप पूछोगे सर ये बताइए इफ लगाएं या वेदर लगाएं, तो अगर यहां पर यह होता कि she will help me या हिम और नॉट, अगर यहां पे सेंटेंस को आगे बढ़ाते और नॉट लगा देते तो और नॉट के साथ क्या जाता, वेदर जाता। अगर और नॉट नहीं लिखा है तो क्या लगा देंगे, इफ लगा देंगे। तो he doubts if she will help him.
नेक्स्ट, अब इसी टाइप का एक और क्वेश्चन आ गया, इसमें लिखा I have no doubt if या whether he will cheat me. जब कोई डाउट है ही नहीं, इसका मतलब आप श्योर हो। जब श्योर हो तो इफ या वेदर लगाते ही नहीं, श्योरिटी है ना, तो दैट लगा दो। I have no doubt that he will cheat me, ठीक है। नेक्स्ट, चलो भाई खुद से करो, 15 सेकेंड्स का टाइम आपके पास है। You are quite cynical when you say that the reason why we have such a large turnout is because we are serving refreshments. Cynical क्या होता है? पागल, क्रेजी। मैंने आपको बताया था कि जब वर्ड रीजन आ जाए तो रीजन के साथ because term नहीं जाता, बल्कि रीजन के साथ दैट जाता है, that, that, right. क्योंकि इसको समझे बात को, आप पूछोगे सर ये समझ में नहीं आया कि रीजन के साथ because क्यों नहीं जाता। समझो, मेरे यहां ना आने का कारण है क्योंकि मैं बीमार हूं, ये ज्यादा सही लग रहा है, या मेरे यहां ना आने का कारण है कि मैं बीमार हूं, कि ज्यादा सही लग रहा है? आप कहोगे कि, यानी जब आपने कारण या रीजन ऐड कर दिया तो उसके साथ की लगाओ, क्योंकि मत लगाओ। क्योंकि लगाना है तो ये रीजन वर्ड हटा दो कि मैं यहां नहीं आता हूं क्योंकि मैं बीमार हूं। जैसे आपने रीजन या कारण लगा दिया तो आपको की लगाना पड़ेगा, इसलिए रीजन के साथ दैट और रीजन के साथ because का यूज नहीं करते, right. So you are quite cynical when you say that the reason why we have such a large turnout is because नहीं, is that we are serving refreshments. Next is at store. चलिए भाई आप सॉल्व करने की कोशिश करें, आपके पास 15 सेकंड का टाइम है, देखते कितने लोग सॉल्व कर सकते हैं।
That store had not hardly any of those goods. मैंने आपको बताया था एडवर्ब वाले चैप्टर में जब मैं पढ़ा रहा था हार्डली, स्कैर्सली, ये सब सारे वर्ड्स, ये सारे के सारे नेगेटिव टर्म्स हैं। हार्डली स्कैर्सली का मतलब होता है ना के बराबर, बैडली हो गया, स्कैर्सली हो गया, हार्डली हो गया, सेल्डम हो गया, ये सब बताते हैं ना के, या रेयरली हो गया, ना के बराबर। जब ना के बराबर आपने यहाँ पर कह दिया है तो नॉट लगाने की आवश्यकता नहीं है, तो क्या करेंगे, या तो हार्डली हटा दो या नॉट हटा दो, दोनों एक साथ नहीं आ सकते। Next, 11th, the period between, चलो take your 10 seconds or 15 seconds, then I will be coming back to you with the answer. With the answer. Actually the pronunciation of the the of the will be changed as the when it comes to with prior to what? Vowel sound. That is why we say the end, not the end. The Indian, but the French, not the French. So the period between 1982, मैं आपको बता दूं कि जब भी आप बिटवीन का यूज करो ना, तो बिटवीन के साथ दो वैल्यू जब दी होती है तो एंड का यूज करते हैं। अब अगर आपको टू लगाना है तो फ्रॉम का कॉम्बिनेशन टू के साथ होता है, फ्रॉम के साथ टू आता है, फ्रॉम इतना टू इतना। जब यहां पर बिटवीन आपने लगा ही दिया है तो ऐसा नहीं कि आप यहां पे फ्रॉम लगाओ या टू करो, बिटवीन लगा दे तो इसके अनुसार ये चेंज करना पड़ेगा आपको, तो बिटवीन के अनुसार यहां पर एंड हो जाएगा, right. Next again no sooner पर based, hardly, scarcely, no sooner के ऊपर बहुत ज्यादा क्वेश्चंस बनते हैं when it comes to conjunctions. जब भी बात होती है कंजंक्शंस की, क्या लिखा है, no sooner had the hockey match started than it began to rain. मुश्किल से ही हॉकी मैच स्टार्ट हुआ था कि वर्षा होने लगी। तो पहले चेक करोगे नो सुनर के साथ हैड यहाँ पे लिखा हुआ है, रूल ऑफ इन्वर्जन अप्लाइड है, लेकिन नो सुनर के साथ यहाँ पर फिर दूसरी चीज क्या चेक करोगे, then आया है कि नहीं, बिल्कुल आया है, इसका मतलब नो एरर, सही है, नो एरर। कई लोगों को लगेगा कि नो सुनर के साथ डिड आता है, नहीं ऐसा कुछ नहीं है, हैड भी आता है, had the hockey match started. बस यहाँ पर देखना हैड के साथ कॉम्बिनेशन थर्ड फॉर्म का होगा, started, then it began to rain. No error is there in this particular sentence. Now coming to the question number 13, that is कभी कभी ना इंग्लिश बोलते वक्त थोड़ा सा अलग अलग एक्सेंट भी ट्राई किया करो, मज़ा आता है, मतलब अच्छा लगता है। एक नॉर्मल स्पोकन हो गई जैसे हम लोग पढ़ रहे हैं कि she is very beautiful but intelligent, लेकिन अगर हम लोग डिफरेंट टाइप के एक्सेंट में अगर बोलें इस सेंटेंस को तो कैसे साउंड करेगा। तो ऐसे मैं ही नहीं कह रहा हूँ कि हमेशा ऐसा करो, this is a kind of fun way, friends के साथ बैठ के एक होता नहीं हंसी मजाक करना, जॉली नेचर अगर आप रखते हो तो ये एक्सपेरिमेंट किया करो। मोनोटोनस साउंड मत किया करो, एक जैसा साउंड मत किया करो, हमेशा अपने वॉइस में या टोन में उतार चढ़ाव रखा करो जिससे आप बोरिंग कभी साउंड नहीं करते हो। क्योंकि लैंग्वेज और कम्युनिकेशन रिलेट करता है आवाज़ से भी। से किसी की आवाज़ सही नहीं है, वो सही ढंग से नहीं बोल पाता है, या उसकी आवाज़ जो है बहुत स्लो आती है, तब भी हम ये नहीं कह सकते कि वो उसकी कम्युनिकेशन बहुत अच्छी होगी। क्योंकि अगर आपकी आवाज़ पब्लिक तक नहीं पहुंच पा रही है तो आप ये नहीं कह सकते कि your communication is very good. तो अगर इसको दूसरे एक्सेंट पढ़ो तो हम ये भी कह सकते हैं she is very beautiful but intelligent. और कई कई जैसे बाहर के लोग होते हैं तो बट को बट भी नहीं पढ़ते, पूरा कहते बा कहते बा, she is very beautiful बा इंटेलिजेंट इंटेलिजेंट। तो इसमें एरर क्या है ये बात कर रहे थे। देखिए यहां पर ब्यूटीफुल पॉजिटिव क्वालिटी है, इंटेलिजेंट भी पॉजिटिव क्वालिटी है। जब पॉजिटिव क्वालिटीज को कनेक्ट करते हो तो बट नहीं लगाते बीच में। बट का मतलब तो लेकिन होता है। वह अच्छा है लेकिन ईमानदार है, नहीं, वह अच्छा है और ईमानदार है। फिर मैं कह दूं वह अच्छा है लेकिन नालायक है, शरारती है, राइट, तब यहां पे लेकिन लगा सकते हैं। कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट होती है तब बट का यूज करते हैं, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव तो बट आएगा, लेकिन यहां पर दोनों पॉजिटिव है तो यहां पर क्या लगा देंगे, एंड, बट काट देंगे। She is very beautiful and intelligent. Next, your success in the IAS examinations depends not only on what papers you have selected but on how you have written them. क्या कहना चाहता है, आपकी जो सक्सेस है, सफलता है इस एग्जामिनेशन में, वो डिपेंड करती है ना ही सिर्फ इस पर कि आपने कौन से पेपर चुने हैं, बल्कि इस पर भी कि आपने उनको कैसे लिखा है। तो आपको पता होना चाहिए कि not only के साथ बट ऑल्सो का कॉम्बिनेशन होता है, सिर्फ बट का कॉम्बिनेशन नहीं होता। यू देखिए यहां पर not only on what papers you have selected but also on, but also On how you have written them, कि आपने उन्हें कैसा लिखा है। Next is 15th. It's saying, I haven't been to New York before and neither my sister. इसमें बच्चों अप्लाई होगा रूल ऑफ इन्वर्जन। चलो गेस करो, 10 सेकंड आपके पास है। मैं कभी भी न्यूयॉर्क नहीं रहा इससे पहले और ना ही मेरी सिस्टर। अगर सेंटेंस कोई ऐसे कहता कि ना तो मैं ना ही मेरी सिस्टर कभी न्यूयॉर्क रही, तो कैसे कहता कि neither I nor my sister, है ना, neither I nor my sister. अब देखो सेकंड वाले के अकॉर्डिंग वर्ब लगाओगे तो क्या हो जाएगा, सिस्टर के अकॉर्डिंग have की जगह has, has been to New York. तो अब इस सेंटेंस को दो पार्ट में डिवाइड करके बता रहा है, पहले अपनी बात कर ले रहा है फिर तो अपनी बहन की बात शुरू कर रहा है कि मैं कभी नहीं रहा और ना ही, और ना ही, ना ही पे जोर दिया और ना ही मेरी सिस्टर। तो जब ना ही पे जोर दिया, सेंटेंस को नीदर से स्टार्ट कर दिया एंड लगाने के बाद, तो करना क्या होता है, रूल ऑफ इन्वर्जन को लगाना होता है, जो कि ये कहता है कि सब्जेक्ट से पहले वर्ब लगा दो, यानी उस तुरंत जो एडवर्ब आया ना, नीदर यहां पर आया, उसके तुरंत बाद हेल्पिंग वर्ब लगा दोगे। तो हेल्पिंग वर्ब लगाने के लिए आपको टेंस चेक करना पड़ेगा। यहाँ पे क्या है, have not been, है ना, have not been. तो सिस्टर के साथ तो हैव तो आएगा नहीं, क्या आएगा, हैज आएगा, लेकिन वो हैज यहां नहीं लगेगा, यहां लगेगा नीदर के बाद, नीदर हैज my sister. आप सही हो जाएगा, ऐसे लिखा जाएगा। तो क्या सेंटेंस हो जाएगा, I haven't been to New York before and neither has my sister. एक और इस टाइप का सेंटेंस देखें, I am a doctor so my brother is. देखिए I am a doctor so my brother is, इसका क्या मतलब, यहां पे सो का मतलब अतः नहीं है, इसलिए नहीं है, यहां पे सो का मतलब वैसा, मैं एक डॉक्टर हूं वैसा ही मेरा भाई भी है। I am a doctor so is my brother, यहां से इज हटेगा, कहां लगेगा, यहां पर। क्या बोलेंगे, I am a doctor so is my brother, वैसा ही मेरा भाई भी है, यानी मेरा भाई भी डॉक्टर है। तो कहने के अलग अलग तरीके होते हैं, रूल ऑफ इन्वर्जन यहां पर अप्लाइड है। Next, scarcely had I arrived then the train left. So here we are starting the sentence using scarcely, hardly. So make sure that you are using when as a conjunction, not then. In case of you are using no sooner, you can apply then, but we are talking about here. Here we are talking about scarcely, hardly. So you have to use when as a conjunction. So we have used here then. This is absolutely wrong. So when will be replacing that then? तो क्या हो जाएगा when. बहुत अंग्रेजी बोल ली भाई, हिंदी पे आ जाते हैं। Scarcely had I arrived when the train left. 17th.
और पता है आपको, ऐसा नहीं कि जो लोग बहुत तेज़ जल्दी जल्दी इंग्लिश बोल लेते हैं वही अच्छे होते हैं इंग्लिश में, नहीं भाई। बोलने का मतलब क्या, अपनी बात को समझाना, अपनी बात को आपने समझा लिया, be it any kind of language, you are master, आपका काम हो गया, you are successful. ऐसा थोड़ी है कि आपको बीपीओ में थोड़ी काम करना है कि हाँ फराटेदार इंग्लिश बहुत बढ़िया होनी चाहिए, एक मिनट में 25 सेंटेंस बोल दोगे तभी इंग्लिश अच्छी मानी जाएगी। नहीं, आपके दिमाग में जो है वो समझा ले जाओ। That is also called communication. And communication is not all about English language only. Communication can come from Hindi also, या any kind of language you are thinking. You just, what is the purpose of communication? Just to convey the message, whatever you are thinking, you are able to transfer those thoughts to the person sitting or standing in front of you. That's sufficient, that is enough. The reason why he was rejected was because he was too young. ये बाबा फिर से वही सेंटेंस आ जाने का, यहाँ पर रीजन लिखे। रीजन के साथ कभी भी हम लोग because का यूज नहीं करते। मैंने आपको बताया था ना, रीजन वर्ड के साथ because नहीं आता, रीजन के साथ कॉम्बिनेशन था दैट का। जिन लोगों ने कुछ प्रीवियस क्वेश्चंस इसमें से मिस कर दिए, एक और क्वेश्चन आया था रीजन के ऊपर, तो मैंने बताया था कि रीजन के साथ दैट जाता है, because नहीं जाता। The reason why he was rejected was because नहीं, was that he was too young. तो उसके रिजेक्शन का रीजन क्या था? क्योंकि बहुत ज्यादा यंग था, जरूरत से ज्यादा। टू लगाने का मतलब क्या है? जरूरत से ज्यादा। Next is unless you do not, पहले ही हमको एरर मिल गया। Whenever you are using unless until, that already consist of what? Not. Un का मतलब क्या होता है? नॉट होता है। जब पहले से नॉट लिखा हुआ तो नॉट लगाने की क्या जरूरत है रे बाबा, यहाँ से नॉट हटा देंगे। You know, I'm a big fan of Babu Rao. That is why I always mimic whenever I get time and opportunity. Unless you do not की जगह unless you give. Next, none of the diplomats at the conference was able either to comprehend or solve. अब देखो क्या होता है जब भी हम not only but also की बात करते हैं, आइदर और की बात करते हैं, नाइदर नॉर की बात करते हैं, दो प्रकार के एरर्स इसमें से बन सकते हैं। पहला प्रकार का एरर, पहले प्रकार की दोस्तों त्रुटि ये बन सकती है, अगर शुद्ध हिंदी बोले, पहले प्रकार की त्रुटि ये बन सकती है कि हम उसमें क्रिया क्या लगाएं, यानी कि वर्ब क्या लगाएं, और दूसरे प्रकार की त्रुटि ये बन सकती है कि हम उसमें पोजीशन क्या लगाएं, यानी कि पोजीशन पर बेस्ड भी इसमें से आता है, not only but also, either or neither nor में से, तो हमें चेक करना पड़ेगा। जो भी चीज़ें कॉमन होती हैं वो ईदर के पहले रहती हैं या नीदर के पहले रहती हैं या not only के पहले रहती हैं। तो none of the diplomats at the conference was able to यहां पर आएगा आइदर, क्योंकि टू कॉमन है ना दोनों बातों के लिए, तो क्या करेंगे, टू उठा के यहां रख दो, वॉज एबल टू यहां लिख देते, वॉज एबल टू, अब आइदर लगाओ, either comprehend or solve. क्या मतलब है इसका कि जितने भी ऑफिसर्स थे कॉन्फ्रेंस हॉल में वो ना तो कॉम्प्रिहेंड करने में सक्षम थे और ना सॉल्व करने में प्रॉब्लम को, ठीक है। Next 20th, that is saying I have found that he is neither willing or capable. So there is a combination of neither nor, and we have used here or. This is totally wrong. तो क्या होता है कि neither के साथ कॉम्बिनेशन जाता है किसका, nor का, neither nor होता है ना। तो I have found, मैंने पाया कि वह ना तो विलिंग है यानी कि चाहता है और ना ही सक्षम है, कैपेबल है, और की जगह nor। Easy है भाई, कोई दिक्कत परेशानी समस्या तो नहीं है। Next 21st, when her son got a job, जब उसके बेटे को जॉब मिली तब she was happy. Again यहां पर तब लगाने की जरूरत नहीं है, हम सिंपली कह सकते हैं कि जब उसे जॉब मिली या उसके बेटे को जॉब मिली वह खुश था, सिंपली थोड़ा सा गैप लेके, और गैप को क्या होता है, कॉमा होता है। So comma will replace what, then. When her son got a job comma she was happy, she was very happy, right. Then हटा के कॉमा कर देंगे, सेंटेंस सही हो जाएगा। Then हटा देंगे सिंपली। और कभी भी स्पॉटिंग एरर का जब क्वेश्चन पूछा जाता है तो पंक्चुएशन मार्क्स को कभी भी ध्यान में नहीं रखा जाता, चाहे उसने कॉमा यहाँ पर लगाया हो चाहे ना लगाया हो, सेंटेंस सही माना जाएगा, लेकिन अगर then लगा दिया तो गलत माना जाएगा। नेक्स्ट 22nd, 15 second आपके हैं शुरुआत के, सॉल्व करने की कोशिश करो, then मैं बताऊंगा इसका आंसर क्या होगा। हाँ भाई, कुछ समझ में आया क्या हुआ answer? The cost of the new machines is likely to be so high as 10 times the existing ones. इसको दी पढ़ेंगे, वाल साउंड है ना। कह रहा है जो कॉस्ट है न्यू मशीन की वो लाइकली टू मतलब होने को है, मतलब ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है likely to high to be so high as. तो मैं आपको बता दूं दो कॉम्बिनेशन होते हैं, एक होता है एज एज का कॉम्बिनेशन, एक होता है सो एज का कॉम्बिनेशन। एज एज सिमिलर चीजों के लिए, सिमिलर, राइट, जबकि सो एज not के लिए आता है जब डिसिमिलर चीजें हों, सिमिलर चीजें ना हो तब।
तो क्या हो जाएगा? Is likely to be as high as 10 times. So कब लगाते हैं सो एज कॉम्बिनेशन? जब ये होता है कि उतनी नहीं है, यहाँ पे तो है ना, नॉट के साथ कॉम्बिनेशन जाता है सो एज का। 23rd, he walked as faster as he could, so he could, अच्छा ऐसे पढ़ो, he walked, वह चला इतना तेज जितना कि वह चल सकता था, ताकि so that he would not miss the train to work, ताकि वो ट्रेन को मिस ना करे। तो पहली चीज तो यहां पर बेटे as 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 so as के बीच में हमेशा पॉजिटिव डिग्री ऑफ एडजेक्टिव और एडवर्ब आता है। एज गुड एज बोलेंगे, एज बेटर एज बोला तो गलत हो जाएगा, एज फास्टर नहीं, एज फास्ट एज। और यहां पर भी वुड नहीं कुड लगाओ, सो that के साथ can, could, may, might. Next 24th, she was running a very high fever, thus her mother took her to the doctor. अच्छा, she was running a very high fever का मतलब ये नहीं हुआ कि वो हाई फीवर को चला रहा था, रन कर रहा था, नहीं, बल्कि यही मतलब है कि उसको बुखार था। ये कहने का एक और तरीका है, she was running very high fever, she was running very high fever, इस प्रकार से उसकी मम्मी उसको लेके गई डॉक्टर, इस प्रकार का सेंस नहीं आ रहा है। सो लगा दो सिंपली, बस 10 ना लगाओ। She was running a very high fever, so her mother took her to doctor. Next, unless you will work hard, मैंने आपको पहले भी बताया था कि जब भी आप अनलेस या अनटिल का यूज करो तो देखना साथ में विल या शैल तो नहीं लगा है, विल या शैल नहीं आता इसके साथ, नॉट भी नहीं आता है। अनलेस you will हटा दो, you work hard you can not pass, यदि आप कठिन परिश्रम नहीं करेंगे आप पास नहीं हो सकते। Next, keep him at an arm's length, मतलब क्या उसको दूर रखो। Keep him at arm's length का मतलब क्या, दूर रखो। Lest you may not repent in the long run, ताकि बाद में जाके आपको पछतावा ना करना पड़े। रिपेंट का मतलब क्या, पछताना। तो लेस्ट के साथ मे नहीं लगाते, शुड लगाते हैं। Lest you should not repent, right? Clear है, कोई डाउट नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले आते हैं। अब आप आंसर दो, 15 सेकंड आपका वक्त शुरू होता है। अब अब ये मत कहना कि सर अपना खुद जो है वो इजी वाले सॉल्व कर लेते हैं, हम लोग को मुश्किल वाले पूछते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। नथिंग is hard और easy, it is only you who make something easy or difficult for you. If you really know the things about the things, you will be able to do and solve every question or problem. Else you will find yourself in dilemma. Dilemma British accent है, डिलेमा अमेरिकन एक्सेंट है। होता क्या मतलब इसका? मुश्किल में, दुविधा में। Dilemma, dilemma, American, British. How do you manage to speak? आप कैसे मैनेज करते हो उससे बोलना? To manage to speak to her, उससे बात करना कैसे मैनेज करते हो? विद सो ग्रेट पेशेंस, नहीं इतने, हमें कहना इतने ग्रेट पेशेंस के साथ, तो यहाँ पे so is followed by that, तो यहाँ पे सच लगा देंगे, with such great patience. So नहीं, she was not so well versed in English that we had expected. कहना क्या चाहता है? वह इतनी स्किल्ड, वर्स का मतलब कि स्किल्ड, वह इतनी ज्यादा स्किल्ड नहीं थी इंग्लिश में जितना हमने एक्सपेक्ट किया था या जैसा हमने एक्सपेक्ट किया था। अच्छा, ये जो सो और दैट लगाते हैं ये इंपैक्ट को बताता है, प्रभाव को। जैसे he is so good that he can solve any problem. वह इतना अच्छा है कि वो किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है। लेकिन यहां पर बात सो that की नहीं हो रही, वह अच्छी नहीं थी, स्किलफुल नहीं थी इंग्लिश में जैसा कि हमने सोचा था। सो that नहीं आएगा यहां पर, जैसा कि as we had expected. She was not so well versed in English as we had expected. That लगाने की जरूरत नहीं क्योंकि सो that का कॉम्बिनेशन आता है इसमें इंपैक्ट बताने के लिए, इतना की। Next 29th. Mr. Sinha, my friend, philosopher and guide, not only stopped coming here but also going to any place which is related to his wife's life. Again, जब भी not only but also देख लो सेंटेंस में तो दो चीजें चेक करना। पहला तो क्या not only but also के साथ जो वर्ब आई है, लेकिन वर्ब की बात यहां पर नहीं करेंगे क्योंकि यहां पर सब्जेक्ट तो पहले आ ही चुका है, Mr. Sinha, my friend, philosopher and guide. अब यहां पे पोजीशन क्या है देखो, पोजीशन सही है या गलत है। Not only stopped, देखिए, not only stopped coming here but also going, मतलब आना जाना रोका, और रोका एक कॉमन वर्ड है जो कि not only से पहले आना चाहिए। तो क्या हो जाएगा, Mr. Sinha, my friend, philosopher and guide stopped, रोका दोनों को ना, नॉट यहां से स्टॉप हटेगा, not only coming, ना ही केवल आना बल्कि जाना भी, but also going to any place which is related to his wife's, right, life. Next, neither the doctor nor the nurses were asleep when the injured was brought to the hospital. ना ही डॉक्टर ना ही नर्सेज सोई हुई थी जब इंजर्ड को ले जाया गया हॉस्पिटल में। अब देखो नाइदर डॉक्टर, यहाँ पे नाइदर नॉर का यूज़ किया गया है सब्जेक्ट के साथ, तो हमें देखना पड़ेगा दो कनेक्टेड सब्जेक्ट, पहला वाला सिंगुलर है the doctor हो गया, सेकंड वाला नर्सेज है जो कि प्लूरल है, नाइदर नॉर से कनेक्टेड होता है, सेकंड वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग वर्ब लगाते हैं, यहाँ पे इसके लिए वर आया है, बिल्कुल सही आया है, हाँ नो एरर, कोई भी एरर इसमें नहीं है। Next is 31st, this is perhaps का मतलब शायद, the same place, ये शायद वही प्लेस है, who was chosen by us for the picnic, जो हमारे द्वारा सेलेक्ट किया गया था, चूज किया गया था पिकनिक के लिए। आपको प्रोनाउन में याद होगा कि जब मैंने बताया था, पहले तो प्लेस आया है तो प्लेस के साथ हु नहीं आ सकता, क्योंकि सेम आया है, the same हो गया या the only हो गया या ऑल हो गया, इनके साथ दैट आता है, प्रोनाउन में बताया था। So this is perhaps the same place that was chosen by us for the picnic. 22nd, she asked me that why I was not preparing for the civil service examinations. उसने मुझसे पूछा कि क्यों मैं नहीं प्रिपेयर कर रहा था सिविल सर्विस एग्जामिनेशन के लिए। दो कंजंक्शन लगाना महापाप है, अपराध है। दैट भी लगा दिया, वाई भी लगा दिया, किसको हटा दे, आस्क्ड है इसलिए वाई is sufficient, that हटा दो, सेंटेंस सही हो जाएगा। She asked me why I was not preparing for the civil service examination, that's all. Clear? Next is, चलो भाई 15 सेकंड आपके पास है, जवाब दें।
As Ajay Devgan is a perfectionist, so he always insists on retakes till he is satisfied with the shot. देखिए यहाँ पर टिल भी इसने कंजंक्शन की तरह यूज़ किया है, लेकिन टिल का यूज़ शुरुआत में नहीं करते हैं। यहाँ पे अनटिल भी हो सकता है, टिल भी सही है तो कोई दिक्कत नहीं है। Till as a conjunction as a preposition दोनों आता है, यहाँ पे एज ए कंजंक्शन आया, लेकिन एज का यहाँ पर क्योंकि से है, since Ajay Devgan is a perfectionist he always insist, so लगाने की जरूरत नहीं है, सो हटा दो, comma is sufficient. He always insist on retakes, हमेशा वो जोर देता है किस पर, रीटेक, बार बार, यानी बार बार शूट करो जब तक सही ना हो जाए, परफेक्शन ना आ जाए, जब तक कि वो सेटिस्फाइड ना हो जाए शॉट के साथ, right. Next 34th, your time starts now. 15 second आपके। हाँ मैं कहीं गया नहीं हूँ, I am just waiting for your reply. I don't know if any of the students of our school is going to pay any heed to the principal's order or not. मुझे नहीं पता कि कोई भी स्टूडेंट हमारे स्कूल का कोई भी अटेंशन, हीड का मतलब क्या, अटेंशन पे करने वाला है प्रिंसिपल के ऑर्डर को, और नॉट लिखा है इसका मतलब कंफर्मेशन। जब और नॉट का है is going to pay any heed to the principals और नॉट, और not combination if के साथ नहीं जाता, वेदर के साथ जाता है। वेदर, मौसम वाला वेदर नहीं, वो क्या होता है, WEATHER। Next is, चलो भाई आपका टाइम शुरू होता है अब, 15 सेकंड आपके, 15 सेकंड मेरे समझाने के लिए। एग्जाम में आपको लगता होगा कि सर 1 मिनट भी तो नहीं मिलता है क्वेश्चन के लिए, तो आप ये देखिए 1 मिनट लगता भी तो नहीं है अगर आपको आता है तो। इंग्लिश का एक क्वेश्चन सॉल्व करने में 15 सेकंड लगते हैं बस, उससे भी कम। इवन कभी कभी आप 5 सेकंड के अंदर टिक लगा के आ सकते हो। 5 सेकंड में अगर एक क्वेश्चन हो जाए तो इंग्लिश का पेपर कभी छूटे ना।
मैथमेटिक्स को सॉल्व करने में टाइम लगता है, रीजनिंग में टाइम लगता है, लेकिन इंग्लिश में आता है तो आता, नहीं आता तो दिन भर बैठे रह जाओ। Although these books are not very useful, not useful, but the students buy them because their seniors did so. यद्यपि ये किताबें जो हैं यूजफुल नहीं है, लेकिन स्टूडेंट्स इनको खरीदते हैं क्योंकि उनके सीनियर्स ने ऐसा किया, ये कहना चाह रहा है सेंटेंस के माध्यम से। तो मैं आपको बता दूं, मैंने आपको बताया था एडवर्ब्स में और कंजंक्शंस नहीं, कंजंक्शन बताया था कि जब भी हम ऑल्दो या दो का यूज करते हैं, जिसका मतलब होता है यद्यपि, तो यद्यपि के साथ फिर भी का कॉम्बिनेशन होता है, यानी यद्यपि के साथ येट आता है सेंटेंस को कनेक्ट करने के लिए, या कॉमा आता है सिंपली। कभी भी बट का यूज नहीं करते, ये ध्यान रखना। जैसे मैंने कहा कि यद्यपि वह बीमार है, वह अच्छे तरीके से पढ़ाई करता है, कॉमा लगा के। यद्यपि वह बीमार है फिर भी वह अच्छे से पढ़ाई करता है, फिर भी का सेंस आता है लेकिन का सेंस नहीं आता। तो यहां पर कहां है भाई बट, ये है, यहां लगा दो येट, या सिंपली दोनों को हटा दो, सिर्फ एक कॉमा लगा दो तो भी सही हो जाएगा। Next is he has lots of money and he will not help anyone. देखो उसके बाद बहुत सारा पैसा है और वो किसी की हेल्प नहीं करेगा। कॉन्ट्राडिक्टरी पेयर है, यानी कि ऑपोजिट टर्म्स है कि उसके पास पैसा है पॉजिटिव नेगेटिव, लेकिन मदद नहीं करेगा। तो लेकिन का सेंस आएगा, एंड का सेंस नहीं आएगा। But he has lots of money but he will not help anyone. Next 15 second आपके अब शुरू होते हैं। तो क्या मतलब हुआ इसका? क्योंकि वह इंटेलिजेंट है इसलिए अच्छे नंबर लाता है एग्जाम में। तो क्योंकि वह बीमार नहीं, क्योंकि वह इंटेलिजेंट है, देयरफॉर लगाने की जरूरत नहीं, comma is sufficient to say that. क्योंकि वह इंटेलिजेंट है वह अच्छे मार्क्स लाता है, ठीक। अब आपको सर कैसे पता चलेगा कि यहां पर ये देयरफॉर 10 100 लगाने की जरूरत नहीं पड़ती? आप सेंटेंस को कहो, कहना पड़ेगा, कहो, और थोड़े से गैप के बाद आगे वाला सेंटेंस कहो। अगर मीनिंग बिल्कुल क्लियर होता है तो बाद में कोई भी कंजंक्शन मत लगाना, सिर्फ कॉमा लगाना। जैसे क्योंकि वह इंटेलिजेंट है वह एग्जाम में अच्छे नंबर पाता है, सही लग रहा है ना, इसलिए देयरफॉर हटा दो।
Next, both the rich along with the poor are affected equally when prices of petrol and diesel increase. तो मैंने आपको बताया था कंजंक्शन पार्ट में कि both is always followed by and, इसके साथ as well as along with कुछ नहीं आता, हमेशा एंड आता है। Both the rich along with the poor नहीं, along with नहीं, both the rich and the poor, both के साथ एंड का कॉम्बिनेशन होता है। Next is she has nothing else than knowledge, उसके पास कुछ नहीं है। मैंने आपको बताया था कंजंक्शन के चैप्टर में जब भी एल्स आता है, एल्स के साथ बट आता है, अदर आता है तो अदर के साथ then का कॉम्बिनेशन जाता है। तो यहां पर क्या है, she has nothing else than नहीं बट नॉलेज, कुछ भी नहीं सिवाय नॉलेज के, बट नॉलेज, एक्सेप्ट नॉलेज। अगला देखें, she has no other thing, उसके पास कोई और चीज नहीं है, कोई और चीज नहीं है, कंपेयर करा तो then आ जाएगा, अदर के साथ than. She has no other thing, sorry that लगा दिया, दैट नहीं then, क्या हो गया भाई। She has no other thing than knowledge, उसके पास और कोई चीज नहीं सिवाय नॉलेज की, राइट। तो इसके बाद हो जाता है हमारा thank you. 40 question हमने सॉल्व कर लिए, यहाँ पर डिस्कस कर लिया आप सभी लोगों के साथ कंजंक्शन पर बेस्ड। और मुझे यकीन है कि कंजंक्शन में से कैसा भी क्वेश्चन आएगा आप आसानी से, बड़ी आसानी से कर ले जाओगे। और अगर अभी भी समझ में नहीं आया तो प्लीज़ let me know, मुझे जानने दो, क्योंकि जब तक आप डॉक्टर को बताओगे नहीं कि आपके पास परेशानी क्या है, क्या दिक्कत हो रही, तब तक वो सही दवा नहीं दे सकता। तो इसलिए मुझे जानने दो अपने बारे में, ताकि मैं सही तरीके से आपको गाइड कर सकूं। और यही टीचर का काम है। टीचर घोट के पिला नहीं सकता, लेकिन हाँ गाइडेंस, वो जो गाइडेंस की इंपॉर्टेंस होती है वो आपको लेना है, जो भी आपके टीचर हों उन सब से। ऐसा नहीं कि एक टीचर से पढ़ना है, जो भी आपको अच्छे लगते हों उनसे ज़्यादा पढ़ना है। मेरे जैसे टीचर जो ख़राब लगते हों उनसे भी पढ़ना है, लेकिन थोड़ा थोड़ा पढ़ना है, राइट। तो इसी के साथ अपनी बातों को विराम देते हुए मिलेंगे अगले लेक्चर में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए और देश के हित में हमेशा कार्यरत रहिए, सोचते रहिए। जय हिंद।